हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Swadist Chulha में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बूंदी के लड्डू। तो 15 अगस्त हमारा आने वाला है, तो उसी के लिए घर पर हम ये बूंदी के लड्डू बना सकते हैं। तो उसके लिए एक कटोरा हमने यहाँ पे बेसन लिया हुआ है और ये बेसन को हम एक बर्तन में जो है इनका पेस्ट हम बना लेंगे। और जितना हमने बेसन लिया उतना ही हमें जो है पानी भी यहाँ पे लेना है। तो इस तरीके से सही हमारा बैटर या तैयार हो जाएगा। उसको अच्छे से हमें घुमा लेना है, अच्छे से वो कर लेना ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें। अब थोड़ा सा हम यहाँ ऑरेंज करने के लिए इसमें ऑरेंज कलर मिला रहे हैं ताकि जो हमारे लड्डुओं का कलर आए वो ऑरेंज कलर का हो। और तो अभी हमने मिला लिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सोडा। अब सोडा हम दो भागों में डिवाइड करके इसमें डाल रहे हैं। पहले आधे की हम जो है बूंदी बनाएंगे तो उतने में हम डाल रहे हैं। उसके बाद जो बचा हुआ है जब उनकी बूंदी बनाएंगे तो उस समय डाल देंगे, क्योंकि अभी से सोडा डालने में फिर वो बूंदी ज़्यादा फैल जाती है। तो ये देखिए इस तरीके से तो हमने चेक कर लिया, ऑयल हमारा अच्छे से गर्म है। ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए, पहले चेक कर लेना है डालने से पहले। इसके बाद इस तरीके से झांझर से जो है हमें जो है बूंदी डाल लेनी है। थोड़ी ऊंचाई से डालेंगे। और ये बैटर देख सकते हैं आप किस तरीके का इसकी कंसिस्टेंसी है, ये देखिए। तो इस तरीके से धीरे धीरे जो है हमें डालना है। तो बर्तन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर बूंदी डालनी है, बहुत ज़्यादा एक बार में नहीं डालनी है क्योंकि अगर ज़्यादा डाल देंगे तो चिपक जाएंगी। तो इस तरीके से अच्छे से उनको तल लेना है और बहुत ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्राई करने में भी वो जल जाती हैं। तो इस तरीके से कुरकुरी होने पर उनको निकाल देना है। अब दोबारा फिर हम डालेंगे, अच्छे से ऑयल गर्म होना चाहिए दूसरी बार में डालते समय। तो इस तरीके से थोड़ा ये इसको ऊपर से पकड़कर थोड़े ऊंचाई से इस तरीके से हमें जो है बूंदी को डालना है। देख सकते हैं आप थोड़ा थोड़ा करके। तो इस तरीके से हम बूंदी को डालेंगे, ये देखिए। तो और अच्छे से बूंदी को हमें जो है फ्राई कर लेना है, ये देखिए। और बहुत ज़्यादा इसको डार्क कलर का नहीं करना है, नहीं तो बूंदी जो है हमारी जल जाएगी क्योंकि हल्की होती है बिल्कुल ये। ये देखिए। तो इस तरीके से जो है हमें इसको तल लेना है और अब हम अपनी बूंदी को निकाल लेंगे। तो इस बार जो है ये कोविड नाइन्टीन में बच्चों के स्कूल तो ओपन होने नहीं हैं, तो इस तरीके से 15 अगस्त जो है आप बच्चों के लिए जो है घर पर ही सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो बूंदी के लड्डू बच्चों को अक्सर स्कूल में मिलते हैं 15 अगस्त में, तो वो घर पर ही जो है हम तैयार कर सकते हैं। ये देखिए अब जो हमारा जो बाद का बैटर बचा हुआ है उसमें भी हमने थोड़ा सा खाने वाला सोडा मिला लिया हुआ है। अब हम बैटर डालेंगे, देखिए वही धीरे धीरे करके हमको डालना है बैटर।
और ये जो है कलछी को हमें धो लेना है, क्योंकि इससे क्या है बार बार जैसे सूख जाता है वो पुरानी बूंदी तलने तक निकालने तक, तो इसलिए हमें इसको धोना होता है, नहीं तो इसके जो होल हैं वो बंद हो जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से बूंदी हमने अच्छे से तल ली है और हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से सारी बूंदी हमारी तल चुकी है। अब यहाँ पे हमें इसका चीनी का जो है पाक बनाना है। तो जितना हमने बेसन लिया था वही एक कटोरा हमने चीनी लिया हुआ है और उतना ही हमें यहाँ पे पानी लेना है। तो सबकी जो है मात्रा यहाँ पर बराबर रहनी है। अभी थोड़ा यहाँ पर ये चीनी की चाशनी की हम सफाई कर लेंगे, थोड़ा दूध डालेंगे इसमें। तो देखिए ऊपर पूरा झाग सा आ चुका है, तो ये जो है सारी गंदगी सी, तो इसको हम निकाल लेंगे। इस तरीके से हमारी पूरी चीनी की जो है चाशनी पूरी साफ़ हो चुकी है। अब हम इसमें इलायची डाल लेंगे बारीक कूट कर और थोड़ा केसर डाल लेंगे। अगर केसर है आपके पास तो इससे थोड़ा कलर भी डार्क हो जाता है और टेस्ट भी इम्प्रूव होता है। अब हमें चाशनी बहुत गाढ़ी यहाँ पे नहीं चाहिए, केवल चिपचिपी सी होनी चाहिए। चाशनी हमारी तैयार है और अब हम इन बूंदियों को यहाँ पे डाल देंगे। तो ये बूंदी अच्छे से डालने के बाद इसको हमें अच्छे से जो है यहाँ पे मिक्स कर लेना है। थोड़ा गीला सा ही रहेगा अभी, एकदम सूखा नहीं होगा। धीरे धीरे चाशनी जो है सारा तरी को सोख लेगी और दो तीन चार मिनट के लिए ढक्कन लगा के इसको हमें रख देना है लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब देखिए बूंदी ने हमारा सोख लिया है काफ़ी जो है इसमें चाशनी सोख ली है। तो ये देखिए ये तो अब इस तरीके से वहाँ पर हमने बंद कर दिया है इसको और अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। ये थोड़ा गीला ही रहना चाहिए और लड्डू बहुत हमें ठंडे में नहीं, अगर हमारे हाथ जितना सहन कर सके हैं तो वहाँ पे जो है हमें लड्डू उस एज पे बना लेने हैं। देखिए तो इस तरीके से जो है हम अच्छे अच्छे से जो है लड्डू यहाँ पे बना लेने हैं। बहुत ज़्यादा इनको टाइटली नहीं दबाना है। तो इस तरीके से आप भी जो है इसको ट्राई कर सकते हैं। तो हमारे सारे लड्डू तैयार हैं। तो एक बार आप भी बूंदी के लड्डू इस तरीके से ट्राई करिए और बताइए कैसे आपके बने। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।